हर्दोई में सर्विलांस टीम ने फर्जी आईडी पर सीम एक्टिवेट कर अपराधियों को बेचने वाले का खुलासा किया है हर्दोई में स्वार्ट सर्विलांस वो पुलिस ने संयुक्त टीम बना कर एक ऐसे गिरोहों का परदाफ फाश किया है जो दूसरे की आईडी पर बीएसनल के सीम कार्ड एक्टिवेट करके बेचते थे इनके पास से 10,000 से अधिक एक्टिवेट सीम कार्ड 35,000 की नगदी समेथ एक ओल्टो कार वो अन्य समगरी ब्रामत की गई है इन लोगों के द्वारा किसको किसको सीम कार्ड बेचे गई है इसकी भी जानकारी पुलिस लगा रही है मामने का खुलासा करते हुए एसपी ग्यानन जे सिंग ने बताया कि पुलिस को इस काम की जानकारी लगी तो पुलिस ने इसके लिए जाल विशाना शुरू कर दिया एसपी के मुताबिक मुखबीर से सटीक सूचना मिलने के बाद पुलिस ने माधोगंज रोड सित गोरव गुपता के मकान पर दबिश दी तो वहाँ पर भारी मात्रा में प्री एक्टिवेट भी एसनल कंपनी के सीम कार्ड सीम एक्टिवेट करने वाले उपकरण ब्रामद हुए पुलिस ने अन्यस्थानों से अंशुमान उर्फ लक्की जितेंदर दिवेदी अमित गुपता अजे कुमार को भी गिरफतार किया और इनके कबजे से 10245 एक्टिवेट सीम 35,000 की नगदी दो प्रिंटर टीम लैप्टोप साथ मोबाईल ओटो कार भी बरामद की है एस्पी ने इस खुलासे पर टीम को 25,000 का पुरसकार दिया है एस्पी ने बताया कि यह सिम कहां कहां से इस्तिमाल किये जा रहे हैं पता लगाया जा रहा है यह पूरे प्रकरण में अबैद जो बी एसनल के सीम है उनको अबैद तरीके से उनका डिस्टिविशन और उनका प्री एक्टिवेशन कराना के अपराद में लोग पकड़े गया है जिसमें पास लोग गिरफतारी हुई है और दो लोग मल्लामा से पकड़े गया है और तीन अधर प्रेंटर हैं दो तीन अधर लेट आप फोटो पेपर्स यह सारे एक्यूपमेंट्स हैं इसमें स्वाट टीम और इंस्पेक्टर मल्लामा की टीम में इस काम को किया है और पूरे प्रकरण में जो सामने आ रहा है कि वो गलत पता और गलत आड़ेस गलत पोटो पे इस स्कैन करते थे फोटो या उनके एड्रेस को जो है वो एक्टिवेशन के लिए इस्तेमाल करते थे जो फेक डाकुमेंट्स बनाते थे उसके एक्यूपमेंट्स मिले हैं और 10245 एक्टिवेटेट से इसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बचन पर क्लिक क कर बेल आइकन को दबाए